चलिए स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ मैथ्स का चैप्टर नंबर सिस्टम्स का आर एस अग्रवाल से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस टाइप का क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट होता है, ऐसा क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आता है, तो ऐसे क्वेश्चन का प्रैक्टिस आपको 100% होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं। क्वेश्चन में लिखा है सिंप्लीफाई, यानी कि हमने इसको सॉल्व करके इसका कंप्लीट आंसर निकालना है, ठीक है। हमने इसको सिंप्लीफाई करना है। तो चलिए इसको यहां पर नोट डाउन कर लेते हैं। हमारे पास में है one upon root three plus root two minus two upon root five minus root three, फिर माइनस में हमारे पास में है three upon root two minus root five, ठीक है। तो ये हमें गिवन है। हमने क्या करना है, हमने ये जो तीनों पार्ट्स हमारे पास में यहाँ पर है, हमने इन तीनों के डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना है, हमने तीनों के डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करना है, फिर उसके बाद में हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए पहले फर्स्ट पार्ट के डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करते हैं, ठीक है। यहां पर हमारे पास में है one upon root three plus root two. अब इसका जो डिनोमिनेटर है ये इरेशनल है, क्योंकि यहाँ पर रूट थ्री है, यहाँ पर रूट टू है, ये इरेशनल नंबर है, तो ये जो डिनोमिनेटर है ये इरेशनल है। हमने सबसे पहले इसको रैशनलाइज करना है। इसको रैशनलाइज करने के लिए हम क्या करेंगे, root three plus root two हमारे पास में है, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे root three minus root two के साथ में, ठीक है। ये यहाँ पर ए प्लस बी के फॉर्म पे है, तो हमने इसको इसके ए माइनस बी के फॉर्म के साथ में मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। अब क्योंकि हम डिनोमिनेटर को इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो हम न्यूमरेटर को भी इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि हम न्यूमरेटर को भी root three minus root two से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, ताकि ये जो नंबर है, ये जो हमारा फ्रैक्शनल नंबर है, ये बैलेंस्ड रहे, ये अनबैलेंस्ड ना हो जाए, ठीक है। अब इसको भी यही करेंगे, डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करेंगे, ठीक है। डिनोमिनेटर में हमारे पास में है root five minus root three, तो हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे root five plus root three के साथ में। यहाँ पर ये ए माइनस बी के फॉर्म में है, तो इसको हम ए प्लस बी के फॉर्म के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। डिनोमिनेटर को इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, तो हम न्यूमरेटर को भी इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि हम न्यूमरेटर को भी root five plus root three से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। यहां पर भी यही करना है, डिनोमिनेटर में है root two minus root five, तो हम इसको root two plus root five से मल्टीप्लाई करेंगे, ताकि हमारा जो ये डिनोमिनेटर है ये रैशनलाइज हो जाए। डिनोमिनेटर को इससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो न्यूमरेटर को भी इसी से मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमरेटर को भी हम root two plus root five से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब देखिए वन से अगर हम root three minus root two को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा root three minus root two, तो दोनों न्यूमरेटर को हमने मल्टीप्लाई करके यहां पर लिख लिया, ठीक है।
अब आते हैं डिनोमिनेटर पर। डिनोमिनेटर में हमारे पास में है root three plus root two into root three minus root two और ये हमको a plus b into a minus b की तरह दिखाई दे रहा है। एंड जब भी हमारे पास में a plus b into a minus b होता है तो हम उसको लिखते हैं a square minus b square. तो इस आइडेंटिटी से root three plus root two into root three minus root two हो जाएगा रूट थ्री का whole square minus root two का होल स्क्वायर, ठीक है। Root three plus root two into हो रहा है root three minus root two के साथ में, तो आएगा रूट थ्री का whole square minus root two का होल स्क्वायर, ठीक है ना। बीच में माइनस तो लगाएँगे माइनस। अब यहाँ पर आते हैं, ठीक है, यहाँ पर अब टू से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा two into root five plus root three, है ना। अब डिनोमिनेटर पर आते हैं, डिनोमिनेटर में हमारे पास में है root five minus root three into root five plus root three, and ये हमको a minus b into a plus b की तरह दिखाई दे रहा है। एंड जब भी हमारे पास में a minus b into a plus b होता है तो हम उसको लिखते हैं ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, है ना। ए यहाँ पर हमारा रूट फाइव है, बी यहाँ पर हमारा रूट थ्री है, तो ए का स्क्वायर हो जाएगा रूट फाइव का स्क्वायर एंड बी का स्क्वायर हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर। अब यहाँ पर है माइनस तो लगाएँगे माइनस। अब हम यहाँ पर आते हैं, ठीक है। अब थ्री से इसे इंटू करेंगे तो three into root two plus root five यहाँ पर हमारे पास में आ जाएगा। न्यूमरेटर से न्यूमरेटर मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ पर आ गया। अब डिनोमिनेटर पर आते हैं, यहाँ पर हमारे पास में है root two minus root five into root two plus root five. ये भी हमें a minus b into a plus b की तरह दिखाई दे रहा है। एंड जब भी हमारे पास में a minus b into a plus b होता है तो हम उसको लिखते हैं ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, है ना। अब ए यहाँ पर हमारा है रूट टू एंड बी हमारा है रूट फाइव, तो root two minus root five into root two plus root five हमारा हो गया रूट टू का स्क्वायर माइनस रूट फाइव का स्क्वायर। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब देखिए यहाँ पर है न्यूमरेटर में है root three minus root two, है ना। न्यूमरेटर में हमारे पास में है root three minus root two. अब आते हैं डिनोमिनेटर में। अब यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर हमको देखने को मिल रहा है, तो स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा थ्री, फिर माइनस है तो लगाएँगे माइनस, फिर यहाँ पर है रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा टू, करेक्ट। बीच में है माइनस तो लगाते हैं माइनस। अब यहाँ पर न्यूमरेटर में हमारे पास में है टू इंटू में है ब्रैकेट के भीतर root five plus root three, है ना। अब यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर देखिए रूट फाइव का स्क्वायर है, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट गया तो यहाँ पर बचा फाइव, फिर माइनस, यहाँ पर है रूट थ्री का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट गया तो आ गया यहाँ पर थ्री, है ना। फिर यहाँ पर है माइनस, अब यहाँ पर न्यूमरेटर में है थ्री, ब्रैकेट में है root two plus root five.
अब डिनोमिनेटर में सबसे पहले यहाँ पर हमको दिखाई दे रहा है रूट टू का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा तो बचेगा टू, फिर है माइनस लगाएँगे माइनस, यहाँ पर हमारे पास में है रूट फाइव का स्क्वायर, स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाएगा तो यहाँ पर आएगा फाइव। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है root three minus root two and denominator में है थ्री माइनस टू जो कि होता है वन, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर है माइनस। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है न्यूमरेटर में है टू, इंटू में ब्रैकेट के भीतर है root five plus root three, है ना। अब नीचे है फाइव माइनस थ्री जो कि हो जाएगा टू, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, फिर है माइनस तो लगाएँगे माइनस। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है थ्री, फिर ब्रैकेट में है root two plus root five, ये दोनों आपस में इंटू में है। अब नीचे हमारे पास में है टू माइनस फाइव, देखिए टू माइनस फाइव होता है माइनस थ्री, है ना, फाइव माइनस टू होता है थ्री, लेकिन यहाँ पर है टू माइनस फाइव, ठीक है, तो हो जाएगा ये माइनस थ्री। माइनस, अब क्या करेंगे हम, आ, इसको थ्री से कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ पर आएगा वन, माइनस थ्री को थ्री, माइनस थ्री को थ्री से कैंसिल आउट करेंगे तो आएगा माइनस वन, ठीक है। तो हमने इसको भी थ्री से कैंसिल आउट कर दिया, इसको भी थ्री से कैंसिल आउट किया, थ्री से थ्री को कैंसिल आउट किया तो यहाँ पर आ गया वन, माइनस थ्री को थ्री से कैंसिल आउट किया तो आ गया हमारे पास में माइनस वन। चलिए अब हम आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में है root three minus root two divided by one, तो वन से हम इसको डिवाइड करेंगे तो यही आएगा, तो इसको लिख लेते हैं root three minus root two, correct. अब यहाँ पर है माइनस एंड यहाँ पर ब्रैकेट के भीतर है root five plus root three, ठीक है, ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो हम माइनस से इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे जब हम इस ब्रैकेट को हटाएँगे, तो माइनस इंटू रूट फाइव हो जाएगा minus root five, minus into plus root three हो जाएगा माइनस रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए इस माइनस से ये माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, है ना, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा तो ये हो जाएगा हमारा प्लस एंड ब्रैकेट के भीतर है root two plus root five, bracket को हटा लेते हैं तो ब्रैकेट के भीतर है root two plus root five, तो इसको लिखेंगे root two plus root five, minus से माइनस कैंसिल आउट, ये हो गया प्लस एंड ब्रैकेट के भीतर है root two plus root five, तो हमने लिख लिया root two plus root five. अब देखिए यहाँ पर है रूट थ्री, यहाँ पर है माइनस रूट थ्री, तो रूट थ्री से minus root three cancel out, zero हो गया ये, है ना। यहाँ पर है माइनस रूट टू, यहाँ पर है प्लस रूट टू, यहाँ पर है माइनस रूट टू, यहाँ पर है प्लस रूट टू, तो इससे ये कैंसिल आउट, जीरो हो गया ये भी। यहाँ पर है माइनस रूट फाइव, यहाँ पर है प्लस रूट फाइव, ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो हमारे पास में आएगा जीरो। तो देखिए हमने इस एक्सप्रेशन को सॉल्व किया, सॉल्व करके हमारे पास में इसका वैल्यू आ गया जीरो, तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर। इस एक्सप्रेशन का वैल्यू होगा जीरो।
तो आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्वेश्चन बहुत ही आराम से समझ में आ गया होगा, काफी इजी क्वेश्चन है, है ना। हमने यहाँ पर तीन पार्ट्स को देखा, इनके डिनोमिनेटर्स को रैशनलाइज किया, यहाँ पर फिर सॉल्व किया, तो हमारे पास में रिजल्ट आ गया जीरो। तो अगर आपको ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम इसी प्रकार से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, उनके सोल्यूशन जल्दी से जल्दी बना करके आपके पास में भेजेंगे। काफी सारे सोल्यूशंस हम पहले से बना चुके हैं जिन्हें आप हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।